नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Yojana online for पर। एक बार फिर से आप सभी के लिए एक बड़ी खुशखबरी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी एक pension लाभार्थी हैं या फिर आप कर्मचारी हैं तो बने रहेगा वीडियो को देखते रहेगा, क्योंकि pension लाभार्थियों के लिए और कर्मचारियों के लिए सरकार की तरफ से ज़बरदस्त खबर निकल कर आ रही है, जिसके अंतर्गत पेंशनरों की pension और सैलरी में ज़बरदस्त बढ़ोतरी सरकार करने जा रही है। अब यह लाभ कितना मिलेगा, कब से मिलेगा, तमाम जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने जा रहे हैं और साथ ही साथ आपको यह बताया जाएगा कि सरकार की तरफ से क्या घोषणा की गई है। तो बने रहेगा वीडियो को अंत तक देखते रहेगा, चाहे आप किसी भी राज्य के रहने वाले क्यों ना हो, बने रहेगा अंत तक वीडियो को देखते रहेगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। देखिए दोस्तों, केंद्र सरकार की तरफ से pension pension धारकों और कर्मचारियों के लिए ज़बरदस्त खुशखबरी निकल कर आ रही है, जिसके अंतर्गत पेंशनर और कर्मचारियों को ज़बरदस्त तोहफा मिलने जा रहा है। अगर आप एक कर्मचारी हैं या फिर आप एक pension लाभार्थी हैं तो आप भी काफ़ी लंबे समय से pension और सैलरी को बढ़ोतरी को लेकर इंतज़ार जरूर कर रहे होंगे, लेकिन हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार वह इंतज़ार अब समाप्त होने जा रहा है, क्योंकि हाल ही में दोस्तों pension और बढ़ोतरी को लेकर, pension और सैलरी की बढ़ोतरी को लेकर सरकार की तरफ से हाल ही में एक बड़ा जो तोहफा है वह मिलने जा रहा है। अब दोस्तों आपको बता दें कि ध्यान दीजिएगा, देखिए केंद्र कर्मचारियों और पेंशनों के 18 महीने के डीए एरियर को लेकर एक हाल ही में बड़ा अपडेट, नया अपडेट सामने आया है। यानी कि डियरनेस अलाउंस का लाभ पेंशनरों को, कर्मचारियों को मिलने जा रहा है। देखिए कर्मचारियों को यह बकाया जारी किया जा सकता है और साथ साथ आप बता दें कि यह डीए बकाया जनवरी 2020 बीस से जून 2021 तक का है। अगर आप एक कर्मचारी हैं तो आपको भी जरूर मालूम होगा। दोस्तों अगर मंत्रालय इसमें बढ़ोतरी करने का ऐलान करती है तो कर्मचारियों की सैलरी में एक बड़ी बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है।
दोस्तों, साथ ही आपको बता दें कि देखिए, दरअसल भारतीय प्रतीक्षा मजदूर संघ के महासचिव यानी कि मुकेश सिंह ने वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी को पत्र लिखा है और उसमें कहा है कि महामारी के दौरान सरकारी कर्मचारियों और रिटायर लोगों का जो डीए है वह रोका गया है, उसे वापस करना चाहिए। अब दोस्तों दोस्तों उन्होंने कोविड नाइन्टीन के दौरान इसके योगदान और देश के प्रयासों को समर्थन करने में उनकी भूमिका पर जोर दिया था कि कर्मचारियों की बहुत बड़ी भूमिका है कोविड नाइन्टीन को ख़त्म करने की। इसलिए दोस्तों उन्होंने यह डीए रोका था और अब तक दो साल का डीए कर्मचारियों को नहीं दिया गया है, जिसका बार-बार कर्मचारियों द्वारा मांग भी की जा रही है। हालांकि कर्मचारियों की जो मांगें हैं वह पूरी होनी चाहिए, क्योंकि यह कर्मचारियों का हक है। आपका क्या मत है, आप कमेंट बॉक्स में जाकर हमें जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब दोस्तों 18 महीने के डीए एरियर को लेकर क्या चर्चा हुई है उसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, प्रस्ताव में लिखा गया है कि 25 जनवरी को केंद्र, केंद्र सरकार के कर्मचारियों और pension भोगियों को महंगाई भत्ते यानी कि डीए के बकाये को लेकर विस्तार से चर्चा की गई है। ये बकाया 18 महीने की अवधि से संबंधित है। जी हाँ, 18 महीने से बकाया ऐसे ही पड़ा हुआ है, बकाया नहीं दिया गया है, 18 महीने का डीए नहीं मिला है, जिसके दौरान डीए और महंगाई राहत भुगतान को महामारी में वित्तीय तनाव के कारण निलंबित कर दिया गया था। इनके जो डीए था वह नहीं दिया गया था। अब दोस्तों यहाँ पर कितनी सैलरी बढ़ सकती है, कितना भत्ता बढ़ सकता है, उसके बारे में भी एक नज़र डाल लेते हैं। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब दिया जाएगा। देखिए दोस्तों, आपको पता होगा कि केंद्र सरकार कर्मचारियों, केंद्रीय केंद्र सरकार कर्मचारियों और पेंशनरों को मौजूदा समय में सातवें वेतन आयोग के तहत, इनके 7th pay commission के तहत छियालीस फीसदी छियालीस प्रतिशत महंगाई भत्ता दे रही है, डीए दे रही है। और दोस्तों उम्मीद की जा रही है कि इस बार भी जनवरी के बाद यानी कि जो बजट होने वाला है उसमें कर्मचारियों को 18% महंगाई भत्ता और आगे दिया जाएगा। इनके 4% की बढ़ोतरी करने की और उम्मीद है। अगर सरकार ऐसा करती है तो pension भोगियों और कर्मचारियों को बढ़कर pension और सैलरी मिल सकेगी। अगर चार प्रतिशत की डीए में बढ़ोतरी होती है तो यह सीधा छियालीस प्रतिशत से पचास प्रतिशत हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवाल का जवाब दिया जाएगा। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।